चीन को घेरने के लिए क्वाड देशों का एक बड़ा प्लान बनाया गया है। I P M D A के जरिए समंदर में चौतरफा घिरेगा चीन। इंडो पैसिफिक क्षेत्र में I P M D A से चीन पर शिकंजा कसा जाएगा और समंदर में चीन को सबक सिखाने के लिए क्वाड की यह बड़ी पहल है। The Indo Pacific Partnership for Maritime Domain Awareness I P M D A के तहत क्वाड देश इस तरह से समंदर में ड्रैगन को घेरने के लिए अपना एक जाल बिछाएंगे
और चलिए अब आपको बताते हैं कि I P M D A क्या है और ये कैसे काम करेगा, इसको भी समझिए। बेहद महत्वपूर्ण है ये क्वाड मेंबर्स के लिहाज से। तो I M P I P M D A का मतलब हुआ Indo Pacific Partnership for Maritime Domain Awareness. इसका अगर फुल फॉर्म बात करें तो ये हुआ, लेकिन ये है क्या, इसका नेचर क्या है? I P M D A के तहत रडार, सैटेलाइट और कई जॉइंट सेंटर्स होंगे जो इन देशों की मदद करेंगे। आशीष।
और इस इसके जरिए इससे समुद्री गतिविधियों की रियल टाइम जानकारी मिलेगी। जब आपके पास सैटेलाइट्स हो, जब आपके पास बाकी सेंटर्स हो, जॉइंट सेंटर्स हो, रेडार्स का एक जाल बिछा हो, तो रियल टाइम इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। काफी तेज, व्यापक और ज्यादा सटीक जानकारी हासिल होगी। इस तरह से the Indo Pacific Partnership for Maritime Domain Awareness से क्वाड देश चीनी जहाज, पनडुब्बियों को, विमान वाहक, जासूसी नौकाओं की सटीक जानकारी ले पाएंगे। आपको याद होगा चीन लगातार, चाहे वो ताइवान हो या फिर भारत, इस तरह से लगातार अलग अलग जासूसी और मिलिट्री शिप्स के जरिए जानकारी जुटाता है, जिसकी बारे में जानकारी अब इसके जरिए मिल पाएगी। तो आइए अब हम आपको समझाते हैं कि आखिर समंदर में कैसे चारों तरफ से चीन घिर जाएगा और उसकी बोलती बंद हो जाएगी। ये ग्राफिक्स देखिए, आपको पूरा एरिया हम समझाते हैं। तीन इंपॉर्टेंट एरिया हैं। सबसे पहले पैसिफिक आइलैंड्स हैं, दूसरा है साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज और तीसरा है इंडियन ओशन रीजन, जो आपको रवि के ठीक सामने दिखाई दे रहा है पैसिफिक आइलैंड। ये केवल एक बिंदु हमने आपको रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर दिखाया है, वहां पर कई सारे पैसिफिक आइलैंड्स हैं और इन आइलैंड्स के हर एक सेंटर, इस पर एक रेडार या फिर सैटेलाइट या फिर जॉइंट सेंटर बनाया जाएगा। उसके बाद अगर आप मेरी तरफ आएंगे तो साउथ ईस्ट एशिया के जितने भी देश हैं, चाहे वो भारत हो, श्रीलंका हो और भी कई देश हैं, वहां पर इस तरह का एक नेटवर्क सा बनेगा। और तीसरा इंडियन ओशन रीजन, एक और जो आपको सबसे सामने बिंदु दिखाई दे रहा है, तो इस तरह से तीन अलग अलग सेक्टर्स में, तीन अलग अलग जियोग्राफिकल सेक्टर में अलग अलग चेन्स बनेंगे रेडार्स के, जॉइंट सेंटर्स के, और फिर पैसिफिक आइलैंड से लेके South East Asian countries और फिर इंडियन ओशन रीजन तक पूरी तरह से चीन घिर जाएगा।
तो आशीष, अगर इस मैप की बात करें, अभी तो सिर्फ बात हो रही थी इंडियन पैसिफिक रीजन की, लेकिन चीन पे कहीं उससे ज्यादा दबाव बढ़ेगा अगर इस सर्कल को हम देख लें तो।
ये पूरी तरह से उसे चोक कर देगा, चाहे सबमरीन हो या फिर किसी भी तरह की शिप हो, चाहे वो फिशिंग बोट के नाम पर हो या फिर वॉरशिप। ये इस पूरे एरिया के बाद में अब पूरी तरह से हर मूवमेंट चीन की जब भी एस्टैब्लिश हो जाएगा, क्वाड देशों को रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिलेगी।
और शायद यही वजह है कि चीन बहुत ज्यादा चिंतित है। ये जो कोऑपरेशन है ना सिर्फ एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग का मामला है, बल्कि चीन के खिलाफ एक बहुत बड़ी घेरेबंदी और ड्रैगन इसे भांप चुका है।
न्यूज टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।